वित्र के विकास की संभावना और उस व्यक्ति के विकास की संभावना उतनी ही अधिक होगी ये लैप्स भारत के युवाओं को बड़े सपने देखने और उन्हें हासिल करने का विश्वास जगाती है और मुझे पुरा भरोसा है कि हमारे युवा अपनी एनर्जी अपने एंथुजियसम और अपनी स्पीरिट अप एंटरप्राइज से मैं पक्का मानता हूँ आपको सर्प्राइज कर सकते हैं कई बवर वो किसी पर्टिकुलर टेक्नोलोजी से ऐसे ऐसे काम करेंगे जिन के बारे में उस टेक्नोलोजी को बनाने वालों ने भी नहीं सोचा होगा इसलिए मैं अभी कुछ दिन पहले एक वीडियो देख रहा था हमारे देश के लोगों की सोच कैसी है और ड्रोन का ये भी उप्योग हो सकता है हनुमान जी को इस रामायन के जो मंचन हो रहा था ना तो हनुमान जी को जड़ी बुट्टी लेने के लिए जाना था तो इसलिए यह भ्यान हमारे नवजवानों में इनोवेशन कल्चर को बढ़ावाई देने के दिसा में एक स्वागत योग्य कदम है प्रेंड्स बीते कुछ वर्षों में भारत की सबसे महत्वपूर्ण सक्सेस टोरीज में हमारा स्टार्ट अप एको सिस्टिम भी एक बहुत महत्वपूर्ण थान ले चुका है तो यहां स्टार्ट अप वाले क्या कर रहे हैं कि बहुत कम समय में हमने यूनिकॉंस की सेंचुरी लगाई है और हम दुनिया के टॉप थ्री स्टार्ट अप एको सिस्टिम में से एक बने हैं कि 2014 में हमारे पास मैं 2014 क्यों कह रहा हूं पता है न वो तारिक नहीं है एक बदलाव है कि 2014 के पहले भारत के पास कुछ कुछ हंड्रेड्स स्टार्ट अप से कुछ हंड्रेड्स लेकिन अभी संख्या एक लाख के आसपास पहुंच गई है यह भी बहुत अच्छा है कि स्टार्ट अप को मेंटर और एंकरेज करने के लिए इंडिया मोबाइल कॉंग्रेस ने एस्पायर प्रोग्रेम की शुरुवात की है मुझे विश्वात है कि आपका एक कदम भारत के युवाओं के बहुत मदद करेगा लेकिन साथियों इस पड़ाव पर हमें ये भी आद रखना होगा कि हम कितना दूर आये हैं और इतना दूर की इन परिस्थितियों के बाद आये हैं आप दस बारा साल पहले के मोबाइल फोन्स को याद करिए तब आउटडेटेड फोन की स्क्रीन कि गड़ी गड़ी हैंग हो जाती थी ऐसा ही होता था ना जर बताइए ना कि चाहे आप स्क्रीन को कितना भी स्वाइप कर ले कि चाहे दितने भी बटन दबा ले असर कुछ होता ही नहीं था बराबर है ना और ऐसी ही स्थित्यू समय सरकार की भी थी अब उस समय भारत की अर्थ विवस्ता का या कहें या तब की सरकार ही ये हैंग हो गये वाले मोड में थी और हालत तो इतना बिगड़ चुका था रिस्टार्ट करने से कोई फाइदा नहीं था बैटरी चार्ज करने से भी फाइदा नहीं था बैटरी बदलने से भी फाइदा नहीं था 2014 में लोगों ने ऐसे आउटडेटेड फोन को छोड़ दिया और अब हमें हमें सेवा करने का उसर दिया इस बदलाव से क्या हुआ वो भी साब दिखता है उस समय हम मोबाइल फोन के इंपोर्टर थे आज हम मोबाइल फोन के एक्सपोर्टर है तब मोबाइल मैनुफेक्टरिंग में हमारी प्रेजन्स ना के बराबर थी लेकिन आज हम दुनिया के दूसरे सबसे बड़े मोबाइल मैनुफेक्टरर है तब इलेक्ट्रोनिक मैनुफेक्टरिंग के लिए कोई क्लियर वीजन नहीं था आज हम इलेक्ट्रोनिक मैनुफेक्टरिंग में करीब दो लाग करोड रुपे का एक्सपोर्ट कर रहे हैं आपने देखा है कि गूगल ने भी हाली में ये गोशना किया है कि वो अपने पिक्सल फॉन्स भारत में बनाएगा सेमसंग के फोल फाइव और एपल के आईफॉन फिप्टिन पहले ही भारत में बनना शुरू हो गया है आज हम सब को इस पर घर्व है कि पूरी दुनिया मेड इन इंडिया फोन्स का इस्तेमाल कर रही है साथियों आज जरूरत है कि हम मोबाइल और इलेक्ट्रोनिक मेनुफेक्शिरिंग में अपनी सभलता को और आगे बढ़ाएं टैक इको सिस्टिम में हाडवेर और सॉप्वेर दोनों की सभलता के लिए जरूरी है कि हम भारत में स्ट्रॉंग सेमी कंड़क्टर मेनुफेक्शिरिंग सेक्टर का निर्मान करें सेमी कंड़क्टर के डेवलप्मेंट के लिए सरकार ने पहले ही करीब 80,000 क्रोड रुपीज की PLI स्किम चलाई है आज विश्वभर की सेमी कंड़क्टर कंपनिया भारतिये कंपनियों के साथ मिलकर सेमी कंड़क्टर एसेंबली और टेस्टिंग फसिलिटिज में इन्वेस्ट करना शुरू कर दिया है भारत का सेमी कंड़क्टर मिशन शिर्फ अपनी डोमेस्टिक निमानी नहीं दुनिया की जरूरत पूरी करने के विजन पर आगे बढ़ रहा है साथियों विकासिल देश से विख्षित देश होने के सफर को अगर कोई और तेज करता है तो वो है टेक्नोलोजी हम देश के विकास के लिए जितना जाबा टेक्नोलोजी का इस्तमाल करेंगे उतना ही विक्सित होने की दिशा में आगे बढ़ेंगे डिजिटल टेक्नोलोजी में हम ऐसा होता हुआ देख रहे हैं जहां भारत किसी भी विक्सित देश से पीछे नहीं है ऐसे ही हर सेक्टर में बडलाव लाने के लिए हम उसे टेक्नोलोजी से जोड रहे हैं हम सेक्टर के हिसाब से अलग-अलग प्लेट्फोर्म्स बना रहे हैं लॉजिस्टिक्स के लिए पी-म गतिशक्ति नेस्टर मास्टर प्लान हेज क्यल के लिए नेशनल हेल्थ मीशन अग्रिकल्चर सेक्टर के लिए एग्रिस्ट्रेक्ट ऐसे अनेख प्लेट्फर्म बनाए गये हैं साइंटिफिक रिसर्च पांटम मीशन और नेशनल रिसर्च फांडेशन में भी सरकार बड़े पैमाने पर इन्वेस्ट कर रही है हम इंडिजिनियस डिजाइन एंड टेक्नलोजी डेवलप्मेंट को भी लगातार प्रमोट कर रहे हैं मुझे जानकर भी खुशी हुई कि इंट्रनेशनल टेलिकॉम यूनियन और इंडिया मोबाइल कॉंग्रेस साथ मिलका इन्वेशन एंट्रप्रनर्शिप फर SDGs विशे पर एक इवेंट कर रहे हैं साथियों इन सारे प्रयासों के बीश एक बहुत ही इंपोर्टन एस्पेक्ट है जिसकी तरफ मैं आपका ध्यान ले जाना चाहता हूं यह एस्पेक्ट है साइबर सिकूरिटी और सिकूरिटी अफ नेटवर इंफ्रास्रक्चर का आप सभी यह जानते हैं कि साइबर सिकूरिटी कॉंप्लेक्शिटी का उस क्या है और इसके क्या दुश्प्रनाम हो सकते हैं जी ट्वेंटी समिट में भी इसी भारत मंडपम में साइबर सिकूरिटी के ग्लोबल थ्रेट्स पर गंबीर चर्चा हुई साइबर सिकूरिटी के लिए पूरी मैनुफेक्टरिंग वेल्यू चेन में आत्मंदिर भरता बहुत जरूरी है चाहे हार्डवेर हो सॉब्वेर हो या कनेक्टिविटी जब हमारी वेल्यू चेन का सब कुछ हमारे नेस्टल डॉमें में होगा तो हमें इसे सिक्योर रखने में भी आसानी होगी इसलिए आज इस मोबाइल कॉंग्रेस में ये चर्चा भी आवश्चक है कि हम ट्रबल मेकर से दुनिया की डेमोक्रेटिक सोटाजी को कैसे सुरक्षित बनाए साथियों लंबे बग तक भारत ने टेक्नलोजी की कई बसिज मिश कर दी है इसके बाद बहुत समय भी आया जब हमने ओल्रेडी डेवलप्ट टेक्नलोजी में अपना टैलेंट दिखाया हमें हमारी आइटी सर्विस इंडिस्ट्री के उसने भी उसको भी बढ़ाने के लिए पर्यास हुआ है लेकिन अब 21 सदी का यह काल खान भारत की थौट लीडर्शिप का समय है और मैं यहां बैटे विए सब को और यह जो अंडें लेप्स को तो गांडन में बैटे विन नवजवानों को कह रहा हूं और विश्वास कीजिए दोस्तों कि जब मैं कोई बात कहता हूं तो गारंटी से कम नहीं होती है और इसलिए मैं थौट लीडर्स वाली बात कर रहा हूं थौट लीडर्स एक नए डाइमेंशन बना सकते हैं जिसे बात में दुनिया फॉलो करें हैं हम कुछ डॉमेंस में थौट लीडर बन भी बने भी है जैसे UPI हमारी थौट लीडर्सिप का परणाम है जो आज डिजिटल पेमेंट सिस्टिम में पूरी दुनिया का नेत्रुत्व कर रहा है इवन कोविड के समय है हमने कोविड का जो इनिसेटिव लिया था आज भी विश्मस की चर्था करता है यह ऐसा वक्त है कि हमें टेक्नोलोजी के एक्सेलेंट एडोप्टर और इंप्ली मेंटर सरके साथ साथ टेक्नोलोजी का थौट लीडर भी बनना ही होगा भारत के पास यंग डेमोग्राफी की ताकत है वाइबरन डेमोक्रेसी की ताकत है मैं इंडिया मोबाइल कॉंग्रेस के लोगों खास कर इसके युवा सदस्यों को अबंत्रित करता हूँ वही देशा में आएं आगे बढ़ें मैं आपके साथ हूँ आज एक ऐसे समय में जब हम विक्सित भारत बढ़ने की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं थौट लीडर्स के रुप में आगे बढ़ने का ये टांजिशन पुरे सेक्टर में क्रांतिकारी परिवर्तन ला सकता है और मुझे विश्वास है और ये मेरा विश्वास आप लोगों की क्षमता के कारण है मेरा विश्वास आपके सामर्थ पर है आपकी क्षमता पर है आपके समर्पन पर है और इसलिए मैं कहता हूं कि यह हम कर सकते हैं जरूर कर सकते हैं फिर एक बार आपको बहुत बहुत शुक्त पामना है और मैं देश के दिल्ली के अगल बगल के इलाके के नौजवानों से आगर करूंगा कि वो भारत बंडपम में आएं और ये जो एक्जिबिशन लगा है जिसकी टेक्नोलोजी में कि अविश में जीवन में कैसे नईने खेत्रों को चूने वाली है उसको समझने के लिए यह बहुत बड़ आउसर है बैस सब से अग्रह करूंगा बैस सरकार के सभी विभागों से भी आग्रह करूंगा कि उनकी जो टेक्नोलोजी की टीम हो बो भी हां कर इन चीजों को जीजी सभी को रिचार्ज करने का रिगनाइट करने का इंस्पायर करने का की भारत